दोस्तो बॉलिवूट इंडस्ट्री में जहां एक तरफ अपने चुलबुले अंदास के लिए मशुहूर अभिनेता गोविंदा जाने जाते रहे हैं तो वहीं दूस्वी तरफ अपनी डांसिंग से हर किसी को दीवाना बनाने वाले अभिनेता मितुंदा अपने डांसिंग और आक्टिंग के लिए मशुहूर हैं जहां दोनों अभिनेता अपने अभिने से अपने फैन का दिल जीतते आए हैं और यही वज़ा है कि जहां आज इन अभिनेता को आज बॉलिवूट इंडस्ट्री में किसी पहच्चान की जरूरत नहीं लेकिन दोस्तों आज हम आपक इन अभिनेताओं के बारे में नहीं बल्कि उनके बेटों के लाइफस्टाइल स्ट्रॉगलिंग करियर और उनके फैन फॉलिंग सुरू बरू करवाएंगे तो अगर आप भी इन सबी बातों को जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंतक बने रहें जाती इन दमदार अभिनेताओं के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें पहले बात करते हैं सुलबुले एक्टर गोविंदा के बेटे यश्वर्दन अहुचा की जिनका जो नम एक मार्च 1997 को मुंबई में हुआ था इन्होंने अपनी सारी पढ़ाई मुंबई से ही की है और आज ही देख साल के हैं आपको बता दे कि अपने पिता की आक्टिंग करते देखते ही बड़े हुएं और उन्हें अपना आदश मान कर उनकी तरह अच्छा अक्टर बनना चाहते हैं बात करें इनकी स्ट्रगलिंग करियर की तो फिल्मी बैक्राउंड से तालुक र फिल्मों के बारे में अच्छे से जान सके इसलिए इन्होंने साजित नाडिया ड्वाला को बतौर असिस्टेंट डिरेक्टर के रूप में जॉइन किया है इन्होंने इनके साथ डिशूब और तडब जैसे फिल्मों में बतौर असिस्टेंट डिरेक्टर काम किया है और अ उन्होंने फिल्मों में आने से पहले ही काफी नाम कमा लिया है जहां यश्वर्धन अभी बतौर असिस्टिन डिरेक्टर काम कर रही है और इस वज़े से वे एक लग्जीरिस लाइफ जीते हैं जहां उनके पास अभी 30 करों रुपई की समपती है जिसमें उनके पास महेंगे पास कारे भी हैं जिन में लंबगिने, मर्सरी बेंज और बेम डबलो एस सीरीज जैसी कई कारे हैं जिनकी कीमत करोणों में हैं वहीं आपको बता दे यश्वर्धन फिल्मों में आने से पहले ही काफी फेमस हैं जहां उनकी फैन फॉलूइंग काफी जादा है यश्वर्ध तो फिल्मी ज्रगत में आए भी नहीं पर अभी से ही लोगों के बीच वे काफी पॉपिलर हो गए हैं और इंटरनेट सेलिब्यूटी बन गए हैं अब बात करते हैं वर्सटाइल अगिनीता मेतुन चक्रवर्धी के बेटे महाक्षय चक्रवर्धी के जो 30 जुलाई 1984 में की है अब बात करें इनके स्ट्रगलिंग करियर की तो आपको बता दे फिल्मों में आने से पहले महाक्षय बत और मॉडल के रूप में काम किया करते थे जिन्होंने कई ब्रैंटों के लिए विग्यापनों में काम किया है इसके बाद इन्होंने फिल्मों के लिए ओडिशन को कई बहतरीन फिल्म में दी जिसमें रॉकी एनमी और हांटेट 3D जैसी से पहिट फिल्म में शामिल है इतनी सफल फिल्मों के बाद इन्होंने आज भी अपने आक्टिंग करियर को बरकरा रखा है यह जो अल्दी फिल्म ही दा ओनली वन में अभिने करते हुई नजर आने वाले हैं लेकिन अगर बात करें इनके लाइफस्टाइल की तो आपको बता दें महाक्षय चक्रवर्ती काफी लगशीरिस लाइफ स्ट्री न पसंद करते हैं जहाँ आज लगबग 50 कड़ों रुपए के मालिक हैं और एक फिल्म के लिए 1-2 कड़ों रुपए चार्ज करते हैं इसके अलावा ये कई ब्रांट के लिए एडविटिस्मेंट भी करते हैं जिससे इनके अक्षी खासी इंकम हो जाती है वहीं बात करें इनके आलिश्वान घर की तो आपको बता दें महाक्षय चक्रवर्ती अपनी फार्मिली के साथ मॉंबाई से जूहों के आलिश्वा रहे हैं जुसकी कीमत करोडों में हैं वहीं आपको बता दें महाक्षय चक्रवर्ती अपने पिता की तरहा एक जाना माना नाम बन चुके हैं जहां उनके सोशल मीडिया एकाउंट पर लाखो फैन फॉल्विंग हैं जिनमें उनके इंस्ट्रग्राम एकाउंट पर पैसरदस सब्लव छे दो फॉल्वर्स हैं जहां महाक्षय आई दिन अपनी लेटस्ट तस्वीरे शेयर करते हुए दिखाई देते हैं और उनके फैन्स उनके साथ सोशल मीडिया के जरिये जुड़े रहते हैं तो दोस्तों आपको अभी नेता गोविंदा और मिथुन्दा के बेटो चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले